Hello guys, welcome to Winncode. आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि seeder और faker क्या होते हैं। जैसे कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर देखा था कि हमने माइग्रेशंस क्रिएट किए थे, database के साथ उनको कनेक्ट किया था। तो हमें होता क्या कि हमें कई बार क्या होता है कि हम कुछ भी laravel के अंदर हम बनाते हैं, कुछ पेजेस बनाते हैं, तो उनके अंदर हम टेबल्स क्रिएट करते हैं, उनके अंदर हमें कोई डेटा चाहिए होता है, या हम कुछ भी बनाते हैं तो उसमें हम टेस्टिंग के लिए हमें डेटा की ज़रूरत पड़ती है। तो एक एक करके हम डेटा डालें तो वो हमारे लिए बहुत डिफ़िकल्ट होता है। तो इसीलिए laravel हमें seeder और faker प्रोवाइड करता है, जिसे हम फेक डेटा अपने database के अंदर एक बार के लिए इंसर्ट कर सकते हैं टेस्टिंग पर्पज़ के लिए। तो हमने लास्ट टाइम ऐसा कुछ माइग्रेशन क्रिएट किए थे। तो अभी हम क्या करते हैं कि हम पहले seeder देखते हैं, seeder क्या होता है। seeder हमारे मेनली हमारे database के अंदर डमी डेटा की एंट्री ही करता है। तो मैं क्या करता हूँ, हम सबसे पहले यूज़र टेबल के अंदर डेटा को सीड करते हैं। तो मैं एक seeder बना लेता हूँ, P H P R T में एक seeder सॉरी seeder और हम बनाते हैं यूज़र seeder. ठीक है, जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर करूँगा तो यहाँ पे आप देखो ये यूज़र seeder आ गया seeder वाले डायरेक्टरी के अंदर। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कोड करेंगे यूज़र वाले टेबल के अंदर हमें क्या करना, हमको डेटा सीड करना है। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि मॉडल को इंपोर्ट कर लिया यूज़र वाले को, और यहाँ पे हम नॉर्मली इंसर्ट करेंगे। और इंसर्ट के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे कि हमारे पास क्या क्या थे, नेम, वो तो हम यहाँ पे आ, अभी के लिए एक बार स्टैटिक नेम डालते हैं, मैं कुछ भी डाल देता हूँ, pin code, okay, then email. हमारा जो आपने देखा भी होगा कि हमारा जो भी हमारा database का स्ट्रक्चर रहेगा हम उसके अकॉर्डिंग ही डेटा डालेंगे। तो हमारा ये database था, हमारे इसके अंदर नेम, ईमेल और पासवर्ड ये सब चीज़ें रिक्वायर्ड है। तो हम ईमेल डाल लेते हैं। तो ईमेल के अंदर मैं अभी के लिए डालता हूँ X Y Z rate Gmail dot com. ठीक है, और थर्ड हमें डालना है हमें पासवर्ड। तो पासवर्ड के अंदर हम क्या डालेंगे कि हम हैश से पासवर्ड, जो हमारा laravel के अंदर होता है वो हैश पासवर्ड होता है। तो हम हैश और हैश को पहले ऊपर इंपोर्ट करना पड़ता है ऐसे फसाड से, एंड then hash एक, और यहाँ पे हम पासवर्ड डालेंगे जो भी हमें हर एक यूज़र को प्रोवाइड करना है, वन टू सिक्स। ठीक है, जो भी seeder के अंदर हमारा पासवर्ड जाएगा। ओके, तो ये हमारा आ, ऐसे हमारा डमी डेटा जाता है। ठीक है, तो अभी मैं यहाँ पे कुछ एरर शो करता है, इसको बंद कर देता हूँ। तो ये हमने seeder को बता दिया है कि कुछ ऐसा डेटा इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हमारा डेटा database के अंदर जाना चाहिए, ये वाला डेटा हमारा जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्या करते हैं, इस डेटा को database में इंसर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम टाइप करेंगे P H P artisan D B seed. जैसे ही मैंने यहाँ पे एंटर किया तो हम database के अंदर चेक करेंगे कि हमारा डेटा कुछ आया या नहीं आया। ओ सॉरी, कुछ डेटा भी हमारा नहीं आया है, तो उसके लिए ओ सॉरी तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमने ये अभी यूज़र seeder बनाया, इसको हमें database seeder के अंदर डालना पड़ता है यहाँ पे। ठीक है, तभी ये हमारा कॉल हो पाता है। तो एक बार के लिए मैं इसको रिमूव कर, आ, ये हमारा कमेंट ही पड़ा है। तो हमको seeder को कॉल करने के लिए हम यहाँ पे कॉल नाम से मेथड बनाते हैं। ठीक है, और उसके अंदर हम एरे में पास करते हैं ताकि हम मल्टीपल seeder को एक साथ कॉल कर सकें। यूजर seeder क्लास, ठीक है, ये हो गया। जब भी हम कोई seeder बनाएंगे या हम कोई फैक्ट्री बनाएंगे तो हम उसको यहाँ पे हमें यहाँ पे डालना पड़ता है। जब भी हम P H P artisan seed को कॉल करते हैं तो सबसे पहले हमारा यही कॉल होता है, और यहाँ पे जो भी हमने स्ट्रक्चर हमने उनको बताया कि ये वाला डेटा हमें सीड करना है, तो वही यहाँ से कॉल होता है। तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ, दोबारा रन करते हैं P H P artisan D B seed. ठीक है, तो ये देखो ये सीडिंग हो गई है, यूज़र वाला seeder चल चुका है। पहले रनिंग में था, फिर ये उसका प्रोसेस कंप्लीट हुआ। तो अभी हम जाते हैं database पे, रिफ्रेश करते हैं, तो ये देखो यहाँ पे database में एंट्री आ चुकी है। ठीक है, अभी हमें क्या होगा कि अभी मान लो कि मेरे को दस रिकॉर्ड चाहिए, दस यूज़र चाहिए, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हम लूप के थ्रू ही उसकी एंट्री कर पाएंगे। मान लो कि मुझे दस डेटा चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, टेन डेटा के लिए मैं लूप चलाऊँगा और लूप के अंदर इसको इंसर्ट कर दूँगा। तो उससे क्या होगा कि हमारा डेटा एंटर करेगा, लेकिन हमारा होना क्या चाहिए, ईमेल हमेशा हमारी यूनिक है तो यूनिक ही चाहिए हमको। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये लूप को ही आ, हमारा जो वेरिएबल है उसी को इसके साथ अटैच कर देता हूँ ताकि वो यूनिकनेस बनी रहे, ताकि हमें पता भी चले कि क्या इंसर्ट हुआ है। आ, मैं ये कर देता हूँ डॉलर आई। ठीक है, पासवर्ड सबका हम सेम ही रखते हैं वन टू सिक्स। ठीक है, तो मैं इसको सेव करता हूँ। हम अब हम क्या करते हैं, जो हमारा ऑलरेडी पहले से जो डेटा क्रिएट हो चुका है, हम क्या करते हैं फ्रेश सीड चलाते हैं ताकि वो database कंप्लीट पहले से आ, पूरा रोल बैक होएगा, then फिर दोबारा से इंसर्ट होगा, नई टेबल क्रिएट होगी, नया डेटा इंसर्ट होगा। तो उसके लिए हम चलाते हैं P H P आर्टिजन, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा था कि हम माइग्रेट चलाते हैं डेटा इंसर्ट करने के लिए, और ये होता है फ्रेश। फ्रेश अगर हम यहाँ पे डालते हैं तो उससे क्या होगा कि हमारा पूरा कंप्लीट database जो एक बार के लिए क्या होगा, हमारी कंप्लीट टेबल्स हैं वो रोल बैक हो जाएंगी और then दोबारा से डेटा इंसर्ट होगा। तो हम ये वाली एंटर करेंगे तो उससे क्या होगा, पहले देखो सारी टेबल्स ड्रॉप हुई हैं और then फिर दोबारा से हमारा माइग्रेशन चला है और then उसके बाद डेटा सीड हुए हैं। तो हम दोबारा जाते हैं और database के अंदर चेक करते हैं। ये देखो गाइस, हमने दस किए थे तो दस एंट्रीज यहाँ पे आ चुकी हैं। ठीक है, तो ये था seeder का काम। बट ये वाला आ, वे थोड़ा सा सही नहीं है कि हम लूप चला के एक एक इंसर्ट कर रहे हैं और उससे हमारा कुछ ऐसे अच्छे वाला डेटा इंसर्ट भी नहीं हो पा रहा है। तो उसी के लिए हम क्या करते हैं, हम factories को यूज़ करते हैं। तो हमारे factories यहाँ पे होते हैं, factories वाले के अंदर यहाँ पे ऑलरेडी एक यूज़र नाम से फैक्ट्री बनी हुई है। इसके अंदर हम देखेंगे नीचे तो डेफिनेशन के अंदर इसके अंदर हम देख रहे हैं कि ये वाला हमारा कुछ आ, आ, कुछ स्ट्रक्चर बनाया हुआ कि database के अंदर ऐसे डेटा जाना चाहिए। नेम के अंदर ये हमारी पी एच पी के एक faker नाम से लाइब्रेरी होती है, वहाँ से हम क्या करते हैं, नेम को गेट कर रहे हैं, ईमेल को गेट कर रहे हैं, सेफ ईमेल यूनिक रहेगी जो कि, और यहाँ पे वेरीफाइड के अंदर नाउ वाला नाउ डाला हुआ है जो कि हमारा जो अभी करंट का टाइम स्टेम टाइम देगा। ठीक है, ये हमारा यूनिक उसने पासवर्ड डाला हुआ है जो कि हैश में कन्वर्टेड है, और रिमेंबर टोकन के अंदर स्ट्रिंग में डाला हुआ है जनरेट करके। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, हम यूज करेंगे यूज़र फैक्ट्री को। तो हम जाते हैं database seeder के अंदर वापस, तो हम इसको कर देते हैं कमेंट, इसको कमेंट कर देते हैं। और अगर हम इस फैक्ट्री को कॉल करना होता है तो हम ऐसे कॉल करते हैं यूज़र फैक्ट्री और कितने रिकॉर्ड्स हमें चाहिए और then create. तो मैं सेव करता हूँ इस फाइल को और then हम दोबारा वापस वो कमांड रन करते हैं। ठीक है, अभी हम database के अंदर जाके देखते हैं कि हमारा किस किस टाइप से डेटा आया हो। ये देखो, अभी faker वाली लाइब्रेरी ने अपने according data fake data generate किया है और वो वाला यहाँ पे इंसर्ट कर दिया है। ठीक है, तो मैं इसका लिंक भी आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के, faker library के अंदर हम क्या क्या एलिमेंट्स ऑलरेडी होते हैं जो हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो हम देख ही लेते हैं। <coughs> सॉरी, ये पी एच पी की लाइब्रेरी होती है faker पी एच पी।
ये यहाँ पे आपको ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो कि अवेलेबल फॉर्मेट्स कौन से कौन से हैं। आप यहाँ पे देखोगे कि टाइटल, टाइटल मेल, जैसे हमने वहाँ पे यूज़र वाले के अंदर फेक के अंदर ये लिखा है नेम, यूनिक, ईमेल और ये सब चीज़ें। तो आप यहाँ से जो मर्जी आप यहाँ से उठा सकते हो। फॉर्मेट्स में बहुत कुछ है, नंबर्स अगर आपको पिकअप करने हैं तो ये वाली चीज़ें आएंगी आपके पास, ठीक है। faker, रैंडम डिजिट्स और ये वो टेक्स्ट भी आपके पास है, टेक्स्ट पैराग्राफ। मैं आपको ये लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, हमने आपको पिछली बार याद हो तो हमने एक माइग्रेशन क्रिएट की थी पोस्ट के नाम से। हम थोड़ा सा उसको एडिट करते हैं एक बार के लिए। तो मैं ये हटा देता हूँ एक बार के लिए, हम सिर्फ टाइटल और मैसेज रखते हैं। हम इसका फैक्ट्री जनरेट करके देखते हैं, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे मैं कमांड चलाऊंगा P H P artisan make factory make factory, और फैक्ट्री का नेम क्या रहेगा, पोस्ट फैक्ट्री। तो जैसे ही मैं ये एंटर करूँगा, यहाँ पे ये देखो पोस्ट फैक्ट्री नाम से हमारे पास यहाँ पे फैक्ट्री जनरेट हो गई है। अब उसके अंदर हमें क्या करना है, अभी डेफिनेशन के अंदर हमें डालना है कि हमें चाहिए क्या क्या। तो हमें मेनली एक टाइटल है हमारे पास, तो टाइटल को हम कहाँ से निकालेंगे, जो हमारी फेक लाइब्रेरी है उससे। और यहाँ से क्या निकालेंगे, <clears throat> मैं नॉर्मली टेक्स्ट निकाल लेता हूँ, ठीक है। और हमारा दूसरा क्या था, डिस्क्रिप्शन, सॉरी एक देख लेते हैं हमारा दूसरा कॉलम क्या था। आ, हम माइग्रेशन में जाएंगे और हमारा था मैसेज, तो यहाँ पे हम डालेंगे मैसेज, और फिर ये भी हम faker से निकालेंगे, faker, और faker के अंदर होता है हमारा पैराग्राफ, उठा लेता हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा कॉमा आएगा, ठीक है। तो ये वाली हमारी जो फैक्ट्री है रेडी है। तो हम फैक्ट्री को हमें database seeder के अंदर अभी हमें कॉल करना पड़ेगा, तो कॉल कर लेते हैं पोस्ट और फैक्ट्री फैक्ट्री, और फैक्ट्री के अंदर हमें कितना डेटा चाहिए, हमें टेन पोस्ट क्रिएट करनी है, ठीक है। टेन पोस्ट क्रिएट करनी है हमें, तो हम ये चलाएंगे अभी। पोस्ट को हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, सॉरी पोस्ट मॉडल्स, तो ये हमारा इंपोर्ट हो चुका है। मैं इसको सेव करता हूँ और मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। तो हमारे सीड वाला दोबारा हमें कॉल करना पड़ेगा।
फ्रेश सीड। जैसे मैं इसको कॉल करूँगा तो हमारे database के अंदर हम जाके चेक करेंगे कि हमारा डेटा रिफ्लेक्ट हुआ है कि नहीं। ये देखो नया यूजर्स तो आ चुके हैं, हम पोस्ट को चेक करते हैं। ये देखो टेन पोस्ट इसने इंसर्ट कर दिया है, टाइटल और मैसेज। ठीक है, अभी हम क्या करते हैं कि हम एक और चीज़ देखते हैं कि ये हमारा फैक्ट्री चल गया है। अब मान लो कि मेरे पास हमारे पास मेरे जो पोस्ट वाला जो माइग्रेशन है उसके अंदर मेरे पास फॉरेन आईडी भी है, रिलेशनशिप मेरा लगा हुआ है। तो मैं यहाँ पे डालता हूँ, मान लो हर एक यूज़र की एक यूज़र की पोस्ट रहेगी और ये आपस में कनेक्टेड है फॉरेन आईडी से। ठीक है, और वो रहेगी मेरी यूज़र आईडी, और उसके बाद हम्म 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 ये मेरा यूज़र से कनेक्टेड रहेगी ये वाली। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एक यूज़र आईडी भी डाल दी है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमें हमारे फैक्ट्री के अंदर जाना है और यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे यूज़र आईडी। तो यूज़र आईडी हमारी क्या रहेगी, यूज़र आईडी, यूज़र आईडी में हमारा क्या आएगा, तो यूज़र हम क्या करते हैं रैंडम उठा लेते हैं, यूज़र ऑल, कोई भी एक रैंडम हमारा यूज़र की आईडी उसके अंदर इंसर्ट हो जाए। ठीक है, तो हमें यूज़र को इंपोर्ट करना पड़ेगा, सॉरी यूज़र यूज़र को इंपोर्ट कर दिया, सेव करते हैं। बट उससे पहले हमें क्या करना है, हमारा रिलेशनशिप को हमें मॉडल के अंदर डिफाइन करना पड़ेगा। तो रिलेशनशिप हम आगे करवाएंगे, एक बार के लिए आप इतना ही समझ लीजिए कि मॉडल के अंदर हमें रिलेशनशिप एक बार डिफाइन करना है। तो यूज़र वाले के अंदर हम रिलेशनशिप डिफाइन करते हैं, पब्लिक फंक्शन, और एक यूज़र की मल्टीपल पोस्ट हो सकती हैं, पोस्ट्स और डॉलर और has many has many relationship इसके अंदर है, सॉरी, तो ये किससे कनेक्टेड है, पोस्ट वाले मॉडल से। ठीक है, पोस्ट क्लास। ठीक है, तो ऐसे ही हमें हमारे पोस्ट वाले मॉडल में भी हमें रिलेशनशिप डिफाइन करनी पड़ेगी, पब्लिक फंक्शन, और हमारा क्या हुआ है, एक यूज़र कनेक्ट होगा इससे। ठीक है, और यूज़र क्या होगा, किससे बिलोंग करेगा, बिलोंग्स टू, किससे बिलोंग करेगा, आ, हमारे यूज़र वाले मॉडल से।
ठीक है, तो हम ये सेव करते हैं, ये भी हमारा सेव हो चुका है। तो क्या होगा कि हमारे पास एक यूज़र के पास मल्टीपल पोस्ट्स होंगी, तो वो हैज मैनी के रिलेशनशिप से उससे कनेक्टेड होंगी। और क्या होगा कि हमारा पोस्ट वाला जो मॉडल है वो किससे बिलोंग करेगा, यूज़र मॉडल से। ठीक है, तो हमारा ये हो चुका है। अब हम सेव करते हैं इसको और then वापस दोबारा से डेटा सीड करते हैं। ठीक है, दोबारा से डेटा फ्रेश सीड करते हैं। ठीक है, जैसे ही मैंने ये रन किया, अब यहाँ पे हम देखते हैं यूज़र्स क्रिएट हुए हैं हमारे, टेन क्रिएट हो गए। अब पोस्ट में जाते हैं, जैसे ही हम पोस्ट में जाएंगे तो हमारे ये देखो यूज़र आईडी के कॉलम के अंदर हमारे यूज़र्स रैंडम जनरेट हो चुके हैं। अगर हम किसी पे क्लिक करेंगे तो दिखा देगा कि कौन सी यूज़र की ये वाली पोस्ट है। ठीक है गाइस, तो ये होता है user and sorry seeder and factory. तो हम seeder के अंदर क्या करते हैं, हम seeder के अंदर मैनुअली हमें एक एक चीज़ डिफाइन करनी पड़ती है कि इस कॉलम में हमारा ये डेटा जाना चाहिए, इसके अंदर हमारा ये डेटा जाना चाहिए। इसीलिए हम इस प्रॉब्लम से बचने के लिए एक एक चीज़ को डिफाइन करने वाले को हम factories को यूज़ करते हैं। factories के अंदर हम faker को यूज़ कर सकते हैं, हम seeder के अंदर यूज़ नहीं करते। तो हम factories को यूज़ करते हैं। factories के अंदर हम जैसे कि हमने माइग्रेशन के अंदर स्कीमा डिफाइन करते हैं ना, वैसे ही फैक्ट्री के अंदर हम एक टाइप से हम उसका स्कीमा ही डिफाइन करते हैं कि किस टाइप का डेटा हमें इंसर्ट करना है उसमें, जब भी हमारी फैक्ट्री कॉल हो। ठीक है, और उसको फैक्ट्री को हम कहाँ database seeder के अंदर हमें कॉल करना पड़ता है, क्योंकि जब भी हम P H P artisan seed करते हैं, डी बी सीड करते हैं, तो वो इसी को कॉल करता है, database seeder को कॉल करता है। ठीक है गाइस, तो ये था seeder और factories के आ, बारे में। तो इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही। अगर गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि हम और नेक्स्ट अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए बनाते रहें। Thank you guys.